गाइज आज हम एक ऐसे गेम की बात करेंगे जिसको ज़्यादा लोगों ने तो नहीं खेला है, लेकिन जिन्होंने भी खेला है ना उनको पता होगा कि ये कितना ज़्यादा अमेजिंग गेम है। मैं यहाँ पर बुली की बात कर रहा हूँ। बुली को रॉकस्टार गेम्स ने ही बनाया है, जिनको आप यूजुअली जीटीए और आरडीआर के लिए जानते हो। आज हम बुली गेम के ट्वेंटी ऐसे फैक्ट्स लेकर आए हैं जिनको जानकर आप बुली को खेलने के लिए काफ़ी एक्साइटेड हो जाओगे, और अगर आपने खेल भी रखा है तब भी आपको कुछ ऐसी चीज़ें पता चलने वाली हैं जो शायद आपको पहले नहीं पता थी। इस लिस्ट में कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग ईस्टर एग्स भी होने वाले हैं जिनके बारे में सुनकर आप हैरान हो जाओगे। गाइस रॉकस्टार गेम्स ने जीटीए यूनिवर्स को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, जैसे कि two D universe, three D universe और एच डी यूनिवर्स। लेकिन रॉकस्टार गेम्स और इवन आरडीआर सीरीज में आपको बुली से रिलेटेड कुछ रेफरेंसेस भी देखने को मिल जाएंगे, जिससे स्ट्रेट अवे प्रूव हो जाता है कि बुली एक्चुअल में जीटीए सीरीज और आरडीआर सीरीज के साथ ही सेट है। और ये गेम दोनों ही गेम्स के यूनिवर्स में एग्जिस्ट करते हैं, इररिस्पेक्टिव कि वो गेम थ्री डी यूनिवर्स का है या फिर एच डी यूनिवर्स का। रॉकस्टार की तीनों सीरीज में क्या कनेक्शन है उस पर बहुत जल्द एक वीडियो आने वाली है। गाइस जब भी कोई गेम अपने डेवलपमेंट फेज में होता है तो उस टाइम ऐसे कई सारे मॉडल्स और करेक्टर्स होते हैं जो फाइनल गेम में नहीं आ पाते। ऐसे में बुली गेम भी कोई एक्सेप्शन नहीं है। बुली गेम में बॉब नाम का एक स्टूडेंट मॉडल होने वाला था, लेकिन इसको गेम के फाइनल वर्जन में हटा दिया गया। हटाने का रीजन तो किसी को भी नहीं पता, लेकिन फिर भी आप बॉब को फाइनल गेम में देख सकते हो। द जिम इज बर्निंग नाम का एक मिशन है और उसके कटसीन में आप एक्चुअल में बॉब को देख सकते हो, जो कि आपको गेम में कहीं और भी देखने को नहीं मिलेगा। अब तक जो भी जीटीए सीरीज के गेम्स आए हैं उसमें रॉकस्टार गेम्स ने कहीं ना कहीं अपना लोगो या फिर अपने नेम का रेफरेंस दिया हुआ है, और बुली में भी कुछ ऐसा ही है। गेम के द इजी ड्रग स्टोर की विंडोज में आप आर एक्स रिटर्न लोगो देख सकते हो, जो कि क्लियरली रॉकस्टार गेम्स का लोगो रॉकस्टार को रिजेंबल करता है। यार सच में रॉकस्टार गेम्स ने अपने ईस्टर एग्स देने में बहुत क्लेवर है। बुली की स्टोरी सिक्स चैप्टर्स में डिवाइडेड है और हर एक चैप्टर का एक अपना सीजन है। फॉर एग्जाम्पल चैप्टर वन में ऑटम सीजन होता है, पर चैप्टर थ्री के स्टार्ट में विंटर शुरू हो जाती है। वैसे ही चैप्टर फोर में स्प्रिंग और चैप्टर सिक्स में समर दिखाई गई है। ये game one of the first game है टू इंट्रोड्यूस सीजन्स, और नॉर्मली भी ये फीचर गेम्स में हमें देखने को नहीं मिलता। Just like GTA six, Bully two भी रॉकस्टार गेम्स का मोस्ट एंटिसिपेटेड गेम है। अब ये गेम कभी रिलीज होता है या नहीं तो वो तो कुछ कह नहीं सकते, लेकिन लीक्स और क्लेम से ऐसा पता चलता है कि बुली टू की डेवलपमेंट कई बार रिस्टार्ट करी गई थी। बुली टू के 2006 में रिलीज होने के बाद रॉकस्टार गेम्स ने 2008 में GTA 4 को रिलीज किया, और GTA 4 की डेवलपमेंट के बाद रॉकस्टार गेम्स ने बुली टू की डेवलपमेंट के लिए एक टीम बनाई थी। इसकी डेवलपमेंट 2009 से 2017 तक चली और इसको बनाने का काम काफी टाइम तक रिस्टार्ट किया गया था, लेकिन due to bigger projects like GTA 5 in 2013 और RDR2 इन 2018 और इवन GTA 6 की डेवलपमेंट के चलते रॉकस्टार गेम्स ने 2017 में बुली टू का आइडिया अल्टीमेटली ड्रॉप कर दिया। वैसे इस बात की कोई श्योरिटी तो नहीं है कि बुली टू कभी रिलीज होगा या फिर नहीं, लेकिन इससे एक बात पता चल रही है कि GTA 6 तो हमें जरूर देखने को मिलेगा। अभी मैंने जैसा आपको बताया कि बुली टू की डेवलपमेंट ऑलमोस्ट आठ साल तक चली, 2009 से 17 तक। इस पर एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि रॉकस्टार गेम्स का प्लान था बुली टू को ऑफिशियली अनाउंस करने का, वो भी इन 2017, लेकिन गेम डेवलपमेंट में कॉम्प्लिकेशंस और बुली टू का प्रोजेक्ट होल्ड करने की वजह से रॉकस्टार गेम्स ने बुली टू को अनाउंस करना सही नहीं समझा। लास्ट ईयर 2021 में भी बुली टू दोबारा से एक हॉट टॉपिक बन गया था और इसका रिवील दो के गेम अवार्ड्स के लिए प्लान किया गया था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 2022 में रिसेंटली रॉकस्टार गेम्स के एक पुराने डेवलपर ने कंफर्म किया कि Bully 2 को ओरिजिनली कैंसिल कर दिया गया था, क्योंकि वो Bully 2 को बहुत ही डीपर लेवल्स पे डिटेल्स देना चाहते थे और बहुत ही एडवांस गेम बनाना चाहते थे। और दूसरे प्रोजेक्ट्स लाइक GTA टाइटल पे फोकस करने की वजह से इसको कैंसिल किया। इवन रॉकस्टार गेम्स की पेरेंट कंपनी टेक टू ने भी लास्ट ईयर ऐसा क्लेम किया था कि उन्होंने एक अनअनाउंस्ड गेम प्रोजेक्ट को कैंसिल कर दिया है, जिस वजह से उन्हें 53 मिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ है। सच में भाई, Bully 2 की मिस्ट्री GTA 6 की मिस्ट्री से कम नहीं है। गाइस जब बुली गेम का रिलॉन्च हुआ था ना with the name of Bully scholarship edition, तब इसमें हमें कुछ न्यू कंटेंट भी देखने को मिला था और इसका सबसे नोटेबल न्यू कंटेंट था न्यू सब्जेक्ट्स, जैसे कि बायोलॉजी, मैथ, म्यूजिक और ज्योग्राफी। गाइस GTA San Andreas 2004 में रिलीज हुआ था और उस टाइम इसका मेन अट्रैक्शन था इसका मैप साइज। GTA San Andreas के बाद रॉकस्टार गेम्स का नेक्स्ट टाइटल बुली होने वाला था और इसी के साथ बुली के कंसेप्ट प्लानिंग में मैप का साइज काफी बड़ा रखा गया था, even as big as GTA San Andreas का मैप। इस मैप में हमें सीवर्स और एक फुल फ्लेज सबवे सिस्टम भी देखने को मिलने वाला था, जस्ट लाइक GTA 4। अल्टीमेटली ऐसा नहीं हुआ, लेकिन अगर ऐसा हुआ होता तो बुली पहले से काफी ज्यादा अमेजिंग गेम बन जाता। बुली गेम को रिलीज हुए काफी टाइम हो गया है, लेकिन इस गेम की एक मिस्ट्री अभी भी बनी हुई है और वो है कि बुली गेम की स्टोरी आखिर किस ईयर में सेट है। गेम में व्हीकल मॉडल्स और बिल्डिंग डिजाइन एटीज और नाइंटीज के एरा को पॉइंट करते हैं, लेकिन स्कूल के नोटिस बोर्ड में आप ईयर 2007 को देख सकते हो। और तो और रॉकस्टार गेम ने सजेस्ट किया था कि गेम एक्चुअली में 2006 में प्लेस करता है, लेकिन बॉयज डॉम में एक आर्केड गेम है और वहां पे लिखा होता है कि करंट ईयर 1995 चल रहा है। तो भाई बड़ी कंफ्यूजन है इसकी डेट को लेकर कि किस ईयर में सेट है। गाइस आपको पता है कि बुली को GTA विदाउट गन्स भी बोलते हैं। एक्चुअली बुली और GTA में और भी काफी डिफरेंसेस हैं, लेकिन एक बड़ा डिफरेंस है इस गेम में करेक्टर्स के थ्रू यूज होने वाली लैंग्वेज। रॉकस्टार गेम्स अपने टिपिकल फैशन में बुली में भी फाउल लैंग्वेज और कर्स वर्ड्स का यूज करने वाला था और इस गेम में टीचर्स के पास इवन वेपन्स भी होने वाले थे। वेपन से मेरा मतलब राइफल या ग्रेनेड नहीं, मैं नाइट स्टिक की बात कर रहा हूँ। GTA Vice City में पुलिस के हाथ में आपने देखी होगी, हाँ वही। लेकिन गेम का कंसेप्ट स्कूल किड से रिलेटेड था, तो इस वजह से इन आइडियाज को कंप्लीटली हटा दिया गया। गाइस याहू गेम्स ने 2006 में बुली को one of the most controversial games of all time का टाइटल भी दिया था। अब बुली रॉकस्टार गेम्स का टाइटल है तो कंट्रोवर्शियल तो होना ही है, just like any other Rockstar game. Bully को ब्राजील में बैन कर दिया था। 2008 में ब्राजील के कोर्ट जज ने बुली गेम की सेल्स और इंपोर्ट पे कंप्लीट बैन लगा दिया। इसका मेन रीजन वहां की स्टेट साइकोलॉजी सोसाइटी का क्लेम था कि ये गेम टीनेजर्स और इवन एडल्ट्स के लिए हार्मफुल है। वाह भाई वाह। लेकिन फिर ईयर 2016 में गेम ब्राजील में ऑफिशियली री रिलीज किया गया। बुली वर्ड से आप क्या समझते हो? कोई ऐसा बंदा जो औरों को हर्ट करे या टीज करे। बुली गेम का मेन कंसेप्ट भी कुछ ऐसा ही होने वाला था, जहां पे जिमी हॉपकिंस बुली का मेन प्रोटैगनिस्ट इस गेम का बुली होने वाला था, बट बाद में इस आइडिया को स्क्रैप कर दिया गया। पर उसकी जगह बुलवर्थ स्कूल में कुछ बुलीज ऐड कर दिए और जिमी को बुलिंग स्टॉप करने वाला ट्रबल मेकर स्टूडेंट की तरह पोर्ट्रे किया गया। गाइस बुली गेम को ना एक्चुअली बहुत पसंद किया जाता है और इस गेम को बेस्ट गेम के काफी अवार्ड्स एंड नॉमिनेशन भी मिल चुके हैं। 2010 में बुली को 1001 games to play before you die नाम की एक बुक में भी ऐड किया गया था।
एज द नेम सजेस्ट, इस बुक में कुछ ऐसे गेम्स की लिस्ट है जो कि हेविली रिकमेंडेड है और इस बुक में ईयर 1970 से 2013 के गेम्स हैं और इस बुक में उनके क्रिटिक स्कोर और इवन स्क्रीनशॉट्स भी हैं। अमेजिंग। आप में से कम लोगों को पता होगा कि GTA 5 में हम बिगफुट से भी मिल सकते हैं। GTA 5 के 100% कंप्लीशन पे एक स्ट्रेंजर्स एंड फ्रीक मिशन कर सकते हो थ्रू फ्रैंकलिन और इस मिशन का नाम है द लास्ट वन। इस मिशन में फ्रैंकलिन एक हंटर से मिलता है और वो हंटर फ्रैंकलिन से बिगफुट को पकड़ने की हेल्प मांगता है। जब फ्रैंकलिन बिगफुट को शूट करता है तब वो बिगफुट नीचे गिर जाता है और ऐसा रिवील होता है कि एक्चुअल में वो बिगफुट नहीं बल्कि एक रियल इंसान है और उसने बस बिगफुट के कॉस्ट्यूम पहनी होती है। अब बुली का फैक्ट यहाँ पे ये आता है कि उस बंदे को अगर आप क्लोजली देखोगे तो आपको वो facial look wise exactly Jimmy Hopkins जैसा लगेगा, जो कि बुली गेम का मेन प्रोटैगनिस्ट है। बुली गेम के इनिशियल कंसेप्ट और फाइनल गेम में बहुत डिफरेंसेस हैं। इनमें से काफी डिफरेंसेस तो मैंने आपको बता ही दिए एंड आपको पता लग रहा हो कि ये कितने ज्यादा गेम चेंजिंग है। One of the changes is that कि इस गेम का मेन एंटागनिस्ट या फिर विलन बुलवर्थ अकेडमी का प्रिंसिपल रैल्फ केबल्सनेच होने वाला था, पर लेटर स्टेज में साइड को ड्रॉप कर दिया और इसकी जगह गैरी को गेम में मेन एंटागनिस्ट पोर्ट्रे किया गया, जो कि बुलवर्थ अकेडमी का ही एक स्टूडेंट है। इस बुली गेम को कैनिस कैनम एडिट नाम से भी रिलीज किया जा चुका है और बुली गेम में दिखाए गए स्कूल बुलवर्थ अकेडमी का मोटो और जिसे हम स्लोगन कहते हैं वो भी कैनिस कैनम एडिट ही है। ये एक लैटिन फ्रेज है जिसका मीनिंग है डॉग ईट्स डॉग। सुनने में थोड़ा अजीब है ना। तो यहाँ पे बात RDR2 की हो रही है। इस गेम में एक साइड मिशन है the noblest of man and a woman और इसमें हम कुछ ओल्ड गैंगस्टर्स को ट्रैक करना होता है। इस मिशन के एंड में इस मिशन का मेन करेक्टर के साथ हमारी फाइट होती है और अगर हम इसमें जीत जाते हैं तो हमें एक रिवॉल्वर मिलती है जिसके दोनों साइड कैनिस कैनम एडिट लिखा होता है, जो कि बुली का ये क्लियर रेफरेंस है। गाइस अब आपको पता ही होगा कि बुली गेम का मेन एंटागनिस्ट गैरी है। गैरी से रिलेटेड एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि गेम का last mission the final showdown में जिमी और गैरी की फाइट होती है, जिसमें ऐसा प्लान किया गया था कि फाइट के एंड में गैरी मर जाएगा, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं हुआ और इसकी जगह फाइट करते हुए दोनों स्कैफोल्डिंग से नीचे प्रिंसिपल के ऑफिस में गिर जाते हैं, जहां जिमी प्रिंसिपल को सब सिनेरियो समझाता है और एंड में गैरी को बुलवर्थ अकेडमी से एक्सपेल कर दिया जाता है। GTA 4 में आपको पता ही होगा कि आप इसमें टीवी भी देख सकते हो और इसमें इवन दो चार चैनल भी होते हैं। इनमें से एक चैनल में I am rich नाम का डेली सोप आता है, जिसमें आपको बुलवर्थ अकेडमी का एक सीन भी दिखेगा। बुलवर्थ अकेडमी एक्चुअली बुली गेम में दिखाए जाने वाले बोर्डिंग स्कूल का नाम है और ये स्कूल बुली गेम का one of the main part भी है। GTA 3 गेम की एक बहुत ही कूल गाड़ी डियाब्लो स्टैलियन थी। इस गाड़ी को आप एक्चुअली बुली गेम में भी शॉप क्लास में देख सकते हो। बुली में भी इस गाड़ी का मॉडल और पेंट जॉब एग्जैक्टली GTA 3 वाला ही है, बस इसमें वो हुड माउंटेड सुपर चार्जर नहीं होगा। तो गाइस यही थे कुछ facts about Bully game. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कर दो। ऐसी वीडियो देखने के लिए मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।